हेलो दीदी, नमस्ते, कैसे हो आप? आज कैसे फ़ोन कर लिया? अरे तू तो ऐसे कह रही है जैसे तू ही रोज मुझे फ़ोन लगाती है। अरे अरे दीदी, आप तो नाराज़ हो गई। मेरे कहने का मतलब था कि बहुत दिनों बाद आपने फ़ोन लगाया है। वो क्या है ना, पायल की परीक्षा चल रही है तो मुझे टाइम नहीं मिल पाता दीदी। और बताइए, कैसे हो आप लोग? यहाँ सब बढ़िया है और तू बता, घर में सब ठीक है? पायल बिटिया की कहीं सगाई वगाई करी कि नहीं? अरे कहाँ करी जीजी, कोई ढंग का लड़का मिले तब तो करूँ। आपकी नज़र में कोई अच्छा लड़का हो तो बताइए। हाँ लड़का तो है, मेरी बेटी का देवर ही है। बहुत अच्छा लड़का है, अच्छे पैसे वाले लोग हैं, तुझे तो पता ही है मेरी बेटी कितने ठाट से रहती है। हाँ दीदी, वो तो मुझे पता है। अच्छा लड़का क्या करता है? नौकरी करता है लड़का, अच्छा खासा कमा लेता है। अच्छा दीदी, उसकी नौकरी सरकारी है कि प्राइवेट? प्राइवेट है। नहीं नहीं दीदी, प्राइवेट नौकरी वाले लड़के से तो शादी नहीं करूँगी। प्राइवेट नौकरी का क्या भरोसा, आज है कल नहीं। आपने तो देखा ही था ना, कोरोना के समय में लोगों को कितनी परेशानी हुई थी। आज मैं उसकी नौकरी दे के शादी कर दूं, कल को उसकी नौकरी चली जाए तो बेचारी मेरी बेटी क्या करेगी? हम्म, वो तो है। अच्छा दीदी, कोई सरकारी नौकरी वाला अच्छा लड़का हो तो आप बताना। ठीक है ठीक है, चल रखती हूँ। अरे हद हो गई है, कितने लड़कों वाले के रिश्ते बता रहे हैं सब, लेकिन एक भी लड़का सरकारी नौकरी वाला नहीं है।
मम्मी, मेरी शादी तो प्राइवेट वाले से कर भी मत देना। मुझे ना सरकारी नौकरी वाला ही लड़का चाहिए और वो भी मेरे स्टैंडर्ड का, जो मेरी अच्छे से देख रेख करे, मेरे खर्चे उठा सके और मेरे बराबर सुंदर भी हो और मेरे से ज़्यादा पढ़ा लिखा भी।
अरे हाँ बेटा, कौन सा मैं तेरी शादी कर रही हूँ? अरे तेरे सामने ही तो मना किया ना कि मुझे सरकारी नौकरी वाला ही लड़का चाहिए। ऐसे कैसे मैं अपनी फूल सी बेटी की शादी कहीं भी कर दूंगी? तभी तो बेटा दो साल से लड़का ढूंढ रही हूँ, लेकिन ऐसा थोड़ी ना कि नहीं मिल रहा है तो कहीं भी शादी कर दूँ। अरे कुसुम, अरे शीला, आ बैठ, बहुत दिनों बाद दिखी है।
मम्मी, मैं अंदर जाके पढ़ाई करती हूँ।
हाँ बेटा, मिठाई लेके आई हूँ तेरे लिए। मेरी भांजी की ना शादी हो गई है, बस वहीं गई थी, इसलिए बहुत दिनों से दिखी नहीं। पर तू तो घर से बाहर निकलती ही नहीं, कहीं दिखती ही नहीं तू। अरे क्या बताऊं, पायल के एग्जाम चल रहे हैं ना, तो कहीं निकल ही नहीं पाती। और बता, तू तो घूमती फिरती रहती है, तेरा परिवार भी लंबा चौड़ा है। मेरी पायल के लिए भी कोई अच्छा लड़का हो तो बता। अरे लड़के तो बहुत हैं, लेकिन तू करे तब ना। मेरी भांजी के लिए भी लड़का मैंने ही देखा था। अच्छा देख, मुझे ना सरकारी नौकरी वाला लड़का चाहिए, कोई हो तेरी नज़र में अच्छा सुंदर लड़का तो बता। अरे लड़का तो घर में ही है, मेरी बेटी का देवर, अभी अभी सरकारी नौकरी लगी उसकी, कोई सात आठ महीने हुए होंगे।
तू बोल तो मैं बात बढ़ाऊं। देखा तो होगा ही तूने, मेरे घर तो आता ही जाता रहता है। नई नई नौकरी लगी है और तुझे तो पता ही है, सरकारी नौकरी वालों की कितनी कमी है। जहाँ पता चलता है लोगों को, पहले ही बुक हो जाते हैं लड़के। हाँ वो तो है, पर ना तेरी बेटी का जो देवर है ना, वो जरा सांवला है। माना कि सरकारी नौकरी है, पर देख, कलर भी तो देखना पड़ेगा ना। तुझे तो पता ही है मेरी बेटी कितनी सुंदर है। और फिर ऐसे लड़के से शादी कर दूँगी तो चार लोग क्या कहेंगे? इतनी सुंदर लड़की की शादी ऐसे लड़के से कर दी। सिर्फ़ पैसा ही मैटर थोड़ी ना करता है, लड़का भी तो होना चाहिए। क्यों? चल छोड़, कोई और लड़का हो सरकारी नौकरी वाला, देखने में सुंदर हो तो बता। अरे हाँ अभी शादी में गई थी तो बताया था मेरी मामी ने। मेरी मामी की बहू का छोटा भाई है, वो भी सरकारी नौकरी में है। गाँव में रहता है लेकिन बहुत कमाता है, बहुत अच्छी नौकरी में है वो। और देखने में भी किसी हीरो से कम नहीं है, एकदम गोरा चिट्ठा। दोनों हाथ में लड्डू ऐसा समझ ले, सरकारी नौकरी भी और देखने में सुंदर भी। हाँ वो तो सब ठीक है, लेकिन तू अभी क्या बोली थी, वो गाँव में रहता है? हाँ बहन, रहता तो गाँव में है। नहीं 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 चल पाएगा। मानना कि लड़का सुंदर है, सरकारी नौकरी में है, पर गाँव में मेरी बेटी कैसे रहेगी? यहाँ मैंने अपनी बेटी को शहर में पला बढ़ा है, इतने नाजों से पाला है, कितने शौक है उसके जीन्स टॉप पहनने वाली मेरी लड़की। गाँव में जाके कैसे रहेगी? अरे, पर वो ऐसा कोई छोटा गाँव नहीं है, हर चीज़ की सुविधा है वहाँ, बहुत जाना माना गाँव है। और तुझे कौन सा अपनी बेटी को बाहर लेके जाना है? जब उसे कहीं जाना होगा तो उसका पति उसको मार्केट ले जाएगा, रहना ही तो है वहाँ। अब सारी चीज़ें तो नहीं मिल सकती ना? अरे नहीं नहीं, ऐसे नहीं, थोड़ा और ढूंढ लेती हूँ, शायद सब मिल जाए। थोड़ा और दिमाग पे ज़ोर दे, तेरे पास तो बहुत सारे लड़के रहते हैं। हम्म मेरी ननद है ना, मेरी ननद की बुआ सास का लड़का है, बहुत सुंदर है, सरकारी नौकरी में भी है और शहर में भी रहता है। तुझे जैसा चाहिए वैसा का वैसा लड़का है वो। तू बोल तो उससे बात चलाऊं फिर? पर मैंने सुना है कि वो तो चार भाई है ना? हाँ हाँ चार भाई है और ये सबसे छोटा वाला लड़का है। अरे यार, चार चार भाई। अरे यार, चार चार भाई मतलब कि तीन तीन जेठानियाँ। तुझे तो पता ही है ना कि मेरी बेटी को काम करना नहीं आता ज़्यादा, और तीन तीन जेठानियाँ तो उसकी जान निकालेंगी काम करवा करवा के। बेचारी मेरी फूल सी बेटी, उसे सबसे दब के रहना पड़ेगा। अरे क्यों दब के रहना पड़ेगा? उसका पति अपना अलग कमाता है, सरकारी नौकरी में है, भाई है तो क्या हो गया? अरे नहीं नहीं यार, जिसके घर में इतनी देवरानी जेठानी रहते ना, बड़ा झगड़ा होता है। नहीं नहीं, मैं ऐसे घर में तो अपनी बेटी को नहीं दे सकती। और कुछ ऐसा बताना जो अकेला ही भाई हो, एक लड़का हो। अरे हाँ, वो मेरे एक दूर के रिश्तेदार है ना, उन्होंने बताया था, उनके कोई बहन का भतीजा है, इकलौता लड़का है और सरकारी नौकरी में भी है और शहर में भी रहता है और देखने में भी बहुत सुंदर है, बिल्कुल तेरी बेटी के जैसा, एकदम गोरा चिट्ठा पढ़ा लिखा।
तुझे जो जो चाहिए सब है उस लड़के में। हाँ बात तो तू सही कह रही है, पर उसकी तो चार बहनें हैं ना। अरे बहनें हैं तो क्या हुआ? बहनें तो कल शादी करके अपने ससुराल चली जाएँगी। फिर तो अकेले ही तेरी लड़की राज करेगी ना। उसकी पूरी प्रॉपर्टी भी तो तेरे लड़की की ही होगी। अरे क्या खाक प्रॉपर्टी रहेगी? चार चार बेटियों की शादी करते करते तो मर ही जाएगी बेचारी मेरी बेटी दहेज देते देते। तुझे तो पता ही है, आजकल कितना खर्चा होता है बहन बेटियों में। कभी राखी आ रही, कभी दिवाली आ रही, कभी होली आ रही, कभी भाई दूज आ रहा। अब चार चार बेटियों का त्योहार ही करेगी तो मेरी बेटी तो कंगाल ही हो जाएगी। नहीं नहीं यार, ऐसे घर में मैं अपनी बेटी की शादी नहीं कर सकती। बेचारी मेरी बच्ची तो ज़िंदगी भर देती ही रह जाएगी। कुछ और सोच, जिसके बहनें ना हो, अकेला लड़का हो एकदम। हम्म मेरी बुआ सास है ना, उसकी एक देवरानी है, उसका एक बेटा है। तुझे जैसा चाहिए वैसा अकेला लड़का, सरकारी नौकरी, गोरा चिट्ठा, शहर में रहता है, पढ़ा लिखा, सब गुण संपन्न है। पर वो तेरी बुआ सास बताती है ना कि उसकी देवरानी तो बड़ी लड़ंकी है, बहुत लड़ती है तेरी बुआ सास से। तो क्या हुआ लड़ती है तो? ये देवरानी जेठानी का सबके घर में होता रहता है। तेरी बेटी तो बहू रहेगी। वही तो अगर वो अपनी जेठानी से इतना लड़ती है तो सोच अपनी बहू का क्या हाल करेगी। अरे ऐसा नहीं होता है यार, देवरानी जेठानी का अलग रिश्ता होता है और सास बहू का अलग रिश्ता होता है, और वो भी इकलौती बहू। सास भी तो बना के ही रखेगी बहू से, आखिर बुढ़ापे का सहारा तो वही होगी। नहीं नहीं यार, नहीं नहीं यार, बहुत लड़ती है वो। अगर कल को मेरी बेटी से ही लड़ने लग गई तो बेचारी मेरी बेटी तो दुखी हो जाएगी ना। नहीं नहीं, कुछ और बता, सोच और कहीं। एक काम कर बहन, तू तू ना अपनी बेटी को अपने घर पे ही बिठा के रख। वैसे भी तीन साल से तो ढूंढ ही रही है, दो चार साल और ढूंढ ले, उसके बाद तो वैसे भी तेरी बेटी की शादी नहीं होनी, क्योंकि तब तक तो उसकी शादी की उम्र ही निकल जाएगी। और जिस तरीके से तू ढूंढ रही है ना, मुझे लगता नहीं कि तेरी बेटी के लिए कोई लड़का मिलेगा। और अगर शादी तुझे करनी ही है ना अपनी बेटी की, तो अपनी सोच बदल जरा। क्या मतलब है तेरा? मतलब ये कि हमारे समाज में बहुत अच्छे लड़के हैं। मैंने बैठे बैठे तुझे आठ दस लड़के तो मैंने ही बता दिए, लेकिन तू है कि सब में कोई ना कोई कमी निकालती जा रही है। क्या तेरी बेटी में कोई कमी नहीं होगी? देख, इस दुनिया में ना कोई भी सर्वगुण संपन्न नहीं होता। मैं तो कहती हूँ कि जहाँ भी अच्छा खाता पीता घर का लड़का मिले, लड़का कमाने वाला हो, देखने सुनने में हो, वहाँ बेटी की शादी कर देनी चाहिए। बाकी फिर उसकी अपनी किस्मत कि उसकी ज़िंदगी में क्या लिखा है, सुख या दुख। और नहीं तो तेरी तरह ऐसे ही बैठे रहो, शादी की उम्र निकल जाएगी और फिर लगेगा कि कैसा भी लड़का मिल जाए, बस शादी कर दो अपनी बेटी की। और अभी तू नखरे पे नखरे किए जा रही है। हाँ यार, बात तो तू सही कह रही है, मैंने तो इस बारे में सोचा ही नहीं। तो अब सोच, तेरी बेटी की भी उम्र निकलती जा रही है, कल को लड़के मना कर देंगे तब क्या करेगी?
हाँ यार, चल मैं तुझे सोच के बताती हूँ कि किससे बात करनी है और अपनी बेटी से भी पूछ लेती हूँ ज़रा, ठीक है? हाँ हाँ पूछ ले, अगर तुझे और तेरी बेटी की पसंद आए तो मैं बात कर लूँगी फिर, है ना? चल अब मैं चलती हूँ। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आपको ये कहानी अच्छी लगी होगी। दोस्तों, इस कहानी के बारे में आपकी क्या राय है, प्लीज़ ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में एक नई प्यारी सी कहानी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को राम राम, अपना और अपने घर परिवार का खूब ध्यान रखिए। और हाँ, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए।